पुलिस विभाग चुष्ट पीडबलूडी विभाग सुष्ट जिससे आए दिन हो रही हैं दुरगटनाए प्रियाग राज के मेजा छेतर के अखरी सापूर में पीडबलूडी पट्री की जगः घरों का गंदा दूसित पानी इकठा होने और जल भराओ से पीडबलूडी सड़क छतिगरस्त होने से आए दिन हो रही हैं दुरगटनाए जिम्मेदार बने अंजान जिससे योगी सरकार की छब दूबिल हो रही है मेजा के अखरी सापूर यस्वी आई बैंक के सामने पीडबलूडी की जहाँ पट्री होनी चाहिए वहाँ नाली भर रही है काली सड़क से सटकर बनी नाली की वज़े से आए दिन दुरगटना हो रही है और जिम्मेदार अधिक्यारी अंजान बने है ग्रामिलों ने बताया कि यहाँ पर पानी निकासी की कोई जगर नहीं है जिससे लोगों के घरों का पानी पीडबलूडी सटक की जहाँ पट्री होनी चाहिए वहाँ इकठा होता है जिससे सड़क छतिग्रस तो हो गई है जिस पर आए दिन लोग गिर कर चोटिर हो रहे हैं वही ग्रामियों ने बताया कि इसकी सिकायत कई बार की गई मगर कारवाई आज तक नहीं हुई जिससे योगी सरकार की छबी धूमिल हो रही है बात भी सही लग रही है जहां पुलिस भी भाग ताबर तोड गांजा बम कट्टा और बड़े से बड़े अपराद का खुलासा करते हुए अभियुक्तों की गिरफतारी कर रही है वहीं पीडवलूडी भी भाग जैसे सो गया है एक ही समस्या को मीडिया दौरा बार बार प्रकाफित करने के बाद भी नीग नहीं खुल रही है इसको क्या समझा जाए ये तो सीधे सीधे योगी सरकार की छबी को धूमिल करने की कोशिस की जा रही है तो यह जो नाली दिख रही है तो यह तो बड़ी खतरनाक है यहां तो आए दिन एक्सिडेंट होता होगा तो यह कब से है इसा पड़ा हुआ है दस वर्स से तो कहीं इसका अपनी के सनोगर दिया गया क्या बनने के लिए तो बहुत पड़ा है उसके बात जो है इसमें अभी आये थे अधिकारी बोले कि दो तीम महिने में काम चालू होगा मगर अभी तक तो कोई रिपोर्ट नहीं मिला इसका अच्छका वाये थे अधिकारी अरे लगबाग 20 दिन हो गया च्छकी जीवाग किछ कि ड्वलोडी बता रहे थे हो क्या मैं अच्छा है